आज तक आपने बस लोगों से यही कहते सुना होगा, ज्यादा स्ट्रेस लेना आपकी जान ले सकता है। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की साइकोलॉजिस्ट kelly mcgonigal एक रिसर्च के आधार पर बताती हैं कि स्ट्रेस केवल उन लोगों को नुकसान पहुंचाता है जो इसे बुरा मानते हैं। इसके विपरीत जो लोग स्ट्रेस को गले लगाते हैं वे अधिक खुश, अधिक स्वस्थ और अधिक प्रोडक्टिव होते हैं। वे कहते हैं कि स्ट्रेस फिजिकल और न्यूरोलॉजिकल चेंजेस को बूस्ट करता है, जो आप में एनर्जी, कॉन्फिडेंस और सहानुभूति की भावना को बढ़ावा देता है। अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए इस बुक में बताए गए मेन कॉन्सेप्ट्स की ओर चलते हैं, जिसमें फर्स्ट वन है निगेटिव एंड पॉजिटिव स्ट्रेस। अधिकांश हेल्थ एक्सपर्ट से कहते सुना होगा कि स्ट्रेस आपके लिए खतरनाक है, इसलिए स्ट्रेस से उबरने का तरीका यह है कि आप इसे मैनेज करना सीख लें। वे कहते हैं कि स्ट्रेस लेने से हार्ट डिजीज, डिप्रेशन और किसी चीज का एडिक्शन आप कर सकते हैं। अब वो चाहे सिगरेट पीना हो, दारू शराब हो या किसी तरह का नशा करना हो। स्ट्रेस के बारे में एक्सपर्ट का कहना है कि स्ट्रेस को मैनेज करने का मतलब है कि आपको प्रभावित करने वाले प्रेशर को कम करने के लिए रिलैक्सेशन टेक्निक का यूज करें या आपके जीवन को रीऑर्गेनाइज करके भी इसका सोल्यूशन निकाल सकते हैं। एक स्टडी में तीस हजार अमेरिकी वयस्कों पर उनके जीवन में स्ट्रेस पर सर्वे किया गया और इस ग्रुप्स की मृत्यु दर को आठ वर्षों तक ट्रैक किया गया, जिसका रिजल्ट आश्चर्यचकित कर देने वाला था। पहले ग्रुप में कम स्ट्रेस वाला जीवन जीने वाले लोग थे और दूसरे ग्रुप के लोग अधिक स्ट्रेस वाला जीवन जीने वाले लोग थे, लेकिन उन्होंने नहीं सोचा था कि स्ट्रेस उनके लिए बुरा है, जिससे अंत में रिजल्ट ये आया कि इन दोनों ग्रुप की लगभग समान मृत्यु दर थी, जबकि तीसरे ग्रुप के लोग जो बहुत ज्यादा स्ट्रेस में हमेशा रहते थे, उनका स्ट्रेस ने पूरा जीवन तहस-नहस कर दिया था। उनके मरने का रिस्क औरों के मुकाबले तैंतालीस परसेंट अधिक पाया गया। इन सब बातों से ये बात तो क्लियर है कि आप स्ट्रेस को किस तरीके से देखते हैं, यह स्ट्रेस लेने की तुलना में अधिक जरूरी है। दूसरी ओर तीन दशकों के रिसर्च से पता चलता है कि स्ट्रेस की वजह से शायद ही कभी आपको प्रॉफिट हुआ हो, लेकिन अगर आप स्ट्रेस को गले लगाते हैं तो आप अधिक स्मार्ट, अधिक कॉन्फिडेंट और अधिक सहानुभूति प्राप्त कर सकते हैं। आगे नेक्स्ट वन है, कैसे स्ट्रेस आपकी बुरी प्रतिष्ठा बनाता है। उन्नीस सौ तीस के दशक में हंगेरियन एंडोक्राइनोलॉजिस्ट हंस सैली ने शरीर पर स्ट्रेस के प्रभाव को एक्सपेरिमेंट करने के लिए चूहों के साथ एक्सपेरिमेंट किया। जब उन्होंने काउ हार्मोन्स का इंजेक्शन चूहों के शरीर में दिया, जिसकी वजह से चूहों में ब्लीडिंग अल्सर डेवलप हुआ और उससे चूहों का इम्यून सिस्टम फेल हो गया। उसके बाद में अन्य सब्सटेंस का भी चूहों को इंजेक्शन दिया गया और यही पाया कि सेम लक्षण उन्होंने डेवलप किए थे। इस चीज को सिंपल वे में समझने के लिए सैली ने इंजेक्शन लगने पर चूहों ने कैसा एक्सपीरियंस किया होगा ये बताया है। पहले चूहों ने स्ट्रेस का अनुभव किया होगा, उसके बाद निगेटिव रिस्पॉन्स का अनुभव किया होगा, उसके बाद ट्रिगर किया होगा।
दूसरी बार भी इंजेक्शन लगने पर सेम चीजें चूहों ने फील की होगी। अपने रिजल्ट को एक स्टेप आगे लेते हुए उन्होंने थ्योरी दिया कि जीवन की घटनाएं इसी तरह लोगों को प्रभावित करती हैं। तब से रिसर्चर्स ने जानवरों पर जो भी एक्सपेरिमेंट किया वही सेम रिजल्ट मनुष्यों पर भी आएंगे ऐसा मान लिया। लेकिन ज्यादातर स्टडी में एक तरह के एक्सट्रीम स्ट्रेस के रिजल्ट की जांच करते हैं तो पाते हैं जैसे कि एक छोटे कंटेनर में चूहे को रोकना या इसे लगभग डूबने तक तैरने के लिए मजबूर करना। ये रिजल्ट उन लोगों पर लागू हो सकते हैं जिन्होंने किसी के साथ बुरा व्यवहार किया है, लेकिन अधिकांश लोगों के डेली स्ट्रेस गंभीर या सनकी टाइप के नहीं होते। आगे नेक्स्ट वन है इवोल्यूशनरी स्ट्रेस रिस्पॉन्सेज। स्ट्रेस के लिए मॉडर्न वर्जन का कॉन्सेप्ट है जिसे मिसमैच थ्योरी कहते हैं। यह तर्क बताता है कि हमारे आदिम पूर्वजों की तुलना में आज जो हमारा इन्वायरमेंट है वो कहीं अधिक खतरनाक हमने डेवलप कर लिया है। मनुष्यों की इवोल्यूशनरी सोच उनकी डेली रूटीन में होने वाली वास्तविकता से मेल नहीं खाती है। प्राचीन लड़ाई या फ्लाइट में सफर करना आपके दिल की धड़कन तेज होने, मांसपेशियों पर दबाव पड़ने और बॉडी में एड्रेनालाईन को रिलीज करता है। शुरुआती समय में यह प्रोसेस मनुष्यों को या तो शिकारियों से भागने या युद्ध में खुद को चार्ज करने के लिए मोटिवेट करता था। मिसमैच थ्योरी केवल इस तरह की स्ट्रेस को पहचानता है, लेकिन अभी भी इसमें कुछ सुधार नहीं हुआ है। मनुष्यों ने फाइट और फ्लाइट के उड़ान से परे प्रतिक्रियाओं की एक चेन डेवलप की, जिसमें से कुछ आगे बताए गए हैं, जिसमें फर्स्ट वन है द चैलेंज रिस्पॉन्स। आपका शरीर एक शेरनी के झपटा मारने और एक लंबी समय सीमा के बीच अंतर करने के लिए पर्याप्त स्मार्ट है। जब आप एक खतरे का सामना करते हैं तो शरीर ऐसे चैलेंजेस पर अपना रिस्पॉन्स देता है। ऐसे समय में हमारी बॉडी में हार्मोन का मिक्सचर होता है जो हमें कॉन्फिडेंस, फोकस और मोटिवेशन को बढ़ावा देती है। इस तरह के स्ट्रेस के अनुभवों से अधिक बेफिक्र सा महसूस करेंगे और आत्मविश्वास सा महसूस करेंगे। आगे सेकंड वन है the tend and befriend response. यह प्रतिक्रिया आपके बॉडी में ऑक्सीटोसिन नाम के हार्मोन को रिलीज करती है, जो दूसरों के साथ इमोशंस कनेक्शन बनाने में मदद करता है। यह आपके अंदर की फ्लाइट इंस्टिंक्ट को दबा देता है, जिससे आपको अपने स्ट्रेस का सामना करने का साहस मिलता है, जिससे दूसरे लोग आपको सपोर्ट करने और आप दूसरों को सपोर्ट करने की संभावना बन जाती है। ऑक्सीटोसिन रिलीज से आप फ्रेंडली स्वभाव के हो जाते हैं, जिससे आपका शरीर ऑर्गन सेल्स को रीजनरेट करने में मदद करता है, आपके शरीर में माइक्रो डैमेज को रिपेयर करता है। आगे नेक्स्ट वन है स्ट्रेस को आप एक रिसोर्स की तरह यूज कर सकते हैं। लेटेस्ट साइंस इस ओर इशारा करते हैं कि स्ट्रेस जैसे मुश्किल समय में आपके लिए यह बेहतरीन रिसोर्स बन सकता है, जो कि आपके स्ट्रेस में रहने पर आपके काम करने की क्षमता को बढ़ा सकता है। जो कि आपने बहुत बार देखा होगा कि स्ट्रेस में रहने पर बिजनेसमैन बेहतरीन तरीके से नेगोशिएशन कर पाते हैं। ऐसे समय में स्टूडेंट टेस्ट में बेहतरीन परफॉर्मेंस दे पाते हैं।
एथलीट अधिक कॉम्पिटिटिव बन जाते हैं, सर्जन अपनी निपुणता में सुधार कर पाते हैं और पायलट इमरजेंसी के समय में बेहतरीन ढंग से चीजों को संभाल पाते हैं। कार दुर्घटनाग्रस्त में बचे हुए लोगों को एक स्टडी में पाया गया कि दुर्घटनाग्रस्त होने के बाद जो लोग सबसे तेजी से रिकवर हुए थे उनमें स्ट्रेस हार्मोन का लेवल बहुत अधिक था, जिसकी वजह से उनमें पोस्ट ट्राउमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर मतलब कि दुर्घटना के बाद होने वाले स्ट्रेस से होने वाली बीमारियों की संभावना कम हो जाती है। इसलिए स्ट्रेस हार्मोन की डोज के लिए पीटीएसडी एक बेहतरीन थ्योरी हो सकती है। अपनी डेली लाइफ में स्ट्रेस को रिसोर्सेज की तरह कैसे यूज कर सकते हैं? कल्पना कीजिए कि आप भाषण देने वाले हैं। यदि आप ज्यादातर लोगों की तरह हैं तो आप घबराहट के शारीरिक लक्षणों का अनुभव करेंगे, जैसे कि मुंह का सूख जाना, हथेली पर पसीना आना और दिल की धड़कन तेज हो जाना। आमतौर पर लोगों का मानना है कि आप तब तक अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करेंगे जब तक कि आप शांत रहने और स्ट्रेस को कम करने का अच्छा तरीका ना खोज निकालें। ये बात समझ लीजिए कि स्ट्रेस के रूप में आप जिन लक्षणों को समझते हैं वे वास्तव में एक चैलेंजेस हैं जिससे आप अधिक फोकस रख पाएंगे। आपका दिमाग किसी भी इंफॉर्मेशन को तेजी से कलेक्ट करता है। ऐसे चमत्कार आपने दुनिया में देखा होगा जब एक कॉमन सा स्टूडेंट किसी एक सिविल सर्विसेज या किसी कठिन एग्जाम में टॉप कर लेता है। यदि आप चैलेंजेस को अपनाते हैं तो आप भाषण देते समय एक्साइटेड, एनर्जीज और एंथुसियास्टिक और कॉन्फिडेंस आप महसूस करेंगे। आपने जितने भी महान कलाकार, एथलीट और सर्जन को देखा होगा वो साइकोलॉजिकली रूप से शांत नहीं हैं। वे अपनी स्ट्रेंथ का यूज करके बहुत से चैलेंजेस को पूरा करके ही दम लेते हैं। कुछ मामलों में आपने असंभव लगने वाली कहानियां सुनी होगी। मिसाल के तौर पर ओरेगन में दो यंग लड़कियां अपने पिता को ट्रैक्टर के नीचे फंसा देखा। उन्होंने 3000 पाउंड के ट्रैक्टर तक को उठा डाला। इस तरह आप भी अपने परिवार, अपने कंपनी या अपने समुदाय की रक्षा करने या उड़ान के डर को जीतने के लिए साहस के कुएं में गोते लगा सकते हैं। इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस आप साहस कीजिए। आपका साहस करना आपको इतना कुछ देगा जो कि आप सोच भी नहीं सकते। पहले ये समझिए कि स्ट्रेस केवल उन परिस्थितियों से उत्पन्न होता है जब आप किसी चीज या लोगों से उम्मीद करते हैं और वह आपको मिल नहीं पाता। देखिए, इस बात को समझिए, ऐसा हमेशा होगा ही। अब ये मत सोचने लग जाइए कि किसी से उम्मीद करना गलत है। एग्जाम्पल के लिए इसे आप माउंटेन पर चढ़ने जैसा समझिए। जब भी आपके बड़े गोल्स होंगे तो आपको स्ट्रेस को फेस करना ही पड़ेगा, क्योंकि स्ट्रेस का सामना किए बगैर आप अपने गोल्स तक नहीं पहुंच सकते। और जब आप स्वीकार करते हैं कि कठिनाइयां चुनौतियों का हिस्सा हैं, तो आप वो सारी चीजें पा लेते हैं जो कुछ भी आपने पाने का गोल्स बनाया है। आप केवल तभी फेलियर का सामना करेंगे जब आप स्ट्रेस को अनदेखा करते हैं, लेकिन जब आप स्ट्रेस का सही इस्तेमाल करना सीख जाते हैं तो आप फेल होने से बच जाते हैं। आगे नेक्स्ट वन है स्ट्रेस के बचाव से बचना।
रिसर्च से पता चलता है कि स्ट्रेस से बचने की कोशिश करना आपके हेल्थ, रिलेशनशिप के लिए बहुत अधिक हानिकारक साबित हो सकता है। एक जापानी स्टडी में स्टूडेंट्स ने स्ट्रेस को चकमा देने की कोशिश की और रिजल्ट में इस ग्रुप ने पाया कि उन्होंने किसी चीज या बात को ठीक से कम समझ पाने का अनुभव किया। ज्यूरिक में जिन स्टूडेंट्स ने प्रेशर से बचने के लिए कड़ी मेहनत की कोशिश की, उन्होंने पाया कि वे फोकस, विटालिटी और डिसिप्लिन रखने में नाकाम रहे। एक यूएस डिपार्टमेंट के वेटर्स अफेयर्स ने एक दशक तक एक हज़ार से अधिक वयस्कों को ट्रैक किया और उन्होंने रिजल्ट में पाया कि स्ट्रेस से बचने की कोशिश करने की वजह से उन्हें डिप्रेशन की अधिक घटनाओं का सामना करना पड़ा। उनके घर या जॉब पर इस वजह से विवाद बढ़ गया, जिसकी वजह से तलाक जैसे निगेटिव नतीजे सामने आए। जो लोग स्ट्रेस से बचने की कोशिश करते हैं वे असल में स्ट्रेस से निपटने के बजाय और स्ट्रेस को न्योता देते हैं। जैसे कि लोग ढेर सारी शराब पीना चालू कर देते हैं या किसी तरह का नशा करना चालू कर देते हैं। इस तरह के प्रेशर में लोग अपने रिलेशनशिप को खतरे में डाल लेते हैं या अपने करियर को तहस नहस कर लेते हैं। देखिए, ये सब इसलिए शुरू हुआ क्योंकि चीज़ों को सॉल्व ना करने की मेंटालिटी उनके स्ट्रेस को बढ़ा रही है। ये समझ लीजिए, ऐसा आपके साथ हमेशा होता रहेगा जब तक कि आप स्ट्रेस का सामना करना नहीं सीखते। इसके लिए अपने ब्रेन को दोबारा रिवायर कीजिए ताकि आप फ्यूचर में इस तरह की स्थितियों के आने पर उनका मुकाबला कर सकें। यही कारण है कि एस्ट्रोनॉट्स, इमरजेंसी वर्कर्स और एथलीट स्ट्रेसफुल कंडीशन में अपने स्किल को प्रैक्टिस करते रहते हैं। आगे नेक्स्ट वन है स्ट्रेस को स्वीकार करना। स्ट्रेस से निपटने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि इसे गले लगाएं और अपने गोल्स तक पहुंचने के लिए पूरी मेहनत करें। ऐसा करने के लिए आपको स्ट्रेस के बारे में अपना माइंडसेट बदलना होगा। ये बात समझ लीजिए कि माइंडसेट एक कोर बिलीफ है जो आपकी मूलभूत समझ का एक हिस्सा है कि दुनिया कैसे काम करती है। आप इसे समझने के लिए प्लेसबो इफेक्ट को समझें, जिसमें मरीज को बीमारी से ठीक होने के लिए एक मीठी गोली दे दी जाती है और मरीज को यह बिलीफ दिलाया जाता है कि यह दवा उतनी ही असरदार है जितनी कि कोई नॉर्मल दवा। और इससे रिजल्ट में पाया गया कि एक मीठी गोली वास्तविक दवा जितनी ही कारगर होती है। ये बात समझ लीजिए कि एक माइंडसेट साइकोलॉजिकल और न्यूरोलॉजिकल संबंधी रिस्पॉन्सेज को जन्म देता है। कोलंबिया यूनिवर्सिटी की साइकोलॉजिस्ट आलिया क्रम के स्टडीज बताते हैं कि माइंडसेट कितना शक्तिशाली हो सकता है। इस एग्जाम्पल से समझ जाएंगे, क्रम ने होटल के हाउसकीपर्स को अमेरिका भर के दो ग्रुप्स में डिवाइड किया। वैसे हाउसकीपिंग फिजिकली मेहनत वाली जॉब है जो लगभग 300 कैलोरी एनर्जी घंटे भर में यूज कर लेता है। क्रम ने पहले ग्रुप को अपनी जॉब में की जाने वाली एक्टिविटीज से होने वाले हेल्थ बेनिफिट के बारे में बताया और सेकेंड ग्रुप को एक्सरसाइज करने से होने वाली बेनिफिट के बारे में बताया। चार हफ्तों के बाद पहले ग्रुप के मेंबर्स ने एक पाउंड एनर्जी अधिक बहाया और उनके ब्लड प्रेशर भी कम हो गए थे, जबकि दूसरे ग्रुप के मेंबर्स में कोई चेंजेस नहीं हुआ था। अधिकांश लोग स्ट्रेस को कुछ नेगेटिव रूप से लेते हैं। क्रम ने पाया कि जिन लोगों के पास अधिक पॉजिटिव माइंडसेट है वे बेहतर काम करते हैं। एंटी स्ट्रेस ग्रुप की तुलना में जो लोग स्ट्रेस को गले लगाते हैं वे कम उदास, अधिक प्रोडक्टिव और कॉन्फिडेंस से भरे होते हैं। ये बात समझ लीजिए कि अपने माइंडसेट को बदलना एक सिंपल प्रोसेस है जिसे तीन भागों में बांटा गया है, जिसमें फर्स्ट वन है न्यू पॉइंट ऑफ व्यू को जानें। आप एक शॉर्ट लेक्चर वीडियो या रीडिंग से न्यू माइंडसेट डेवलप कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए साइकोलॉजिस्ट ग्रेग वॉल्टर ने आईवी लीग के लोगों को यह महसूस हो कि वे स्टूडेंट ग्रुप का हिस्सा हैं, इसके लिए उन्होंने सीनियर स्टूडेंट के वे कमेंट पढ़ के सुनाए जब वे स्टार्टिंग में कैंपस में आए थे, जिसमें यह लिखा हुआ था कि स्टार्टिंग में वे भी खुद को कैंपस में बाहरी लोगों सा महसूस करते थे, लेकिन समय के साथ उनकी इमोशन बदल गई। आगे सेकंड वन है, इस तरह की प्रैक्टिस करें जो आपके माइंडसेट को अपनाने के लिए इनकरेज करती है। वॉल्टर ने फ्रेशर लोगों से ऐसे लिखने के लिए कहा जिसमें वे अपने एक्सपीरियंसेस बताएं कि सीनियर लोगों से कैसे मेल खाती हैं। इससे हुआ ये कि लोगों ने हर बात को बारीकी से एक्सपीरियंस करके अपनी फीलिंग को शेयर किया। आगे थर्ड वन है, दूसरों के साथ अपने आइडिया शेयर करें। वॉल्टर ने पार्टिसिपेंट से कहा कि अगले वर्ष के फ्रेशर लोग जो होंगे उन्हें आपने जो एसे में लिखा है उसका हम वीडियो बनाएंगे और फ्रेशर को वह दिखाएंगे। इस तरह के एक्शन से लोग बेटर तरीके से खुद को एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर पाए। आगे नेक्स्ट वन है, अपना वैल्यूज याद रखें। डेली परेशानियां जैसे कि सुपरमार्केट में लंबी लाइन का होना सबसे नेगेटिव प्रभाव आप पर डाल सकता है, क्योंकि ये आपका काफी समय और एनर्जी को वेस्ट कर देता है। स्टैनफोर्ड रिसर्चर्स ने 1990 के दशक में विकसित एक सिंपल माइंडसेट के साथ इस तरह होने वाली परेशानियों से अपने पर्सपेक्टिव को बदला। उन्होंने स्टूडेंट्स को अपने फंडामेंटल वैल्यूज के बारे में इस तरह लिखवाया था कि वे अपने डेली एक्टिविटीज को करते हुए अपने वैल्यूज को कैसे रिलेट करेंगे। तीन हफ्तों के बाद जिन लोगों ने अपने कोर वैल्यूज लिखे थे उनकी तुलना कंट्रोल ग्रुप के लोगों से की गई तो पाया गया कि कोर वैल्यूज लिखने वाले लोग अधिक खुश और स्वस्थ थे। साइकोलॉजिस्ट जेफरी कोहेन और डेविड शेरमैन कहते हैं कि जब आप अपने वैल्यूज के बारे में लिखते हैं तो आप समस्याओं को और अधिक मैनेजेबल बना लेते हैं और तब आप में समस्याओं से बचने की तुलना में अधिक चैलेंजेस का सामना करने की संभावना बढ़ जाती है। जब आप एक पर्सनल वैल्यूज को चुनते हैं तो इसके बारे में एक शॉर्ट एसे लिखना आप में ऐसी ताकत ला देता है कि आपको ये पता चल जाता है कि आप अपने वैल्यूज को कैसे पूरा करेंगे और अपने रोजमर्रा के जीवन में इस रोल को कैसे पूरा कर पाएंगे। आगे नेक्स्ट वन है, अपने स्ट्रेस को मैनेज करना सीखें। स्ट्रेस को मैनेज करने के लिए जो आपको सही लगे या फायदेमंद लगे उन स्ट्रेस प्रतिक्रिया को ट्रिगर करना सीखें। एग्जाम्पल के लिए यदि आपको भाषण देना है तो आप घबराहट महसूस कर सकते हैं। ऐसे समय में घबरा जाना बेहतरीन तरीका तो बिल्कुल भी नहीं है। इसके विपरीत यदि आप खुद पर भरोसा करके अपनी ताकत पर यदि फोकस करते हैं तो बेहतरीन तरीके से अपनी चुनौतियों का सामना कर पाएंगे। इसलिए आपको ये सोचना होगा कि इन चुनौतियों के लिए आप कैसे तैयार हों और साथ ही इस बात को भी रिव्यू करें कि अतीत में इस तरह की चुनौतियों को कितनी अच्छी तरह से आपने संभाला था।
आपके दोस्तों या परिवार के लोगों ने आपकी उस समय कैसे मदद की थी। इस तरह आप जानबूझकर टेंड एंड फ्रेंड प्रतिक्रिया को ट्रिगर कर सकते हैं। बस यह काम पूरी निष्ठा और दयालु भावना के साथ करते रहें, जिससे आप में आत्मविश्वास, फोकस और सहानुभूति की भावना आपके साथ जुड़ जाएगी। ऐसा करने पर टेंड एंड फ्रेंड प्रतिक्रिया को ट्रिगर कर पाएंगे और एक अच्छे काम करने की दिशा में आगे बढ़ पाएंगे। अपनी स्ट्रेस प्रतिक्रिया को मैनेज करना और उसका लाभ उठाने पर आपको स्ट्रेस के एक छोटी सी बाधा के अलावा आपको कुछ नहीं लगेगा। यही आपके उज्जवल जीवन की कुंजी है। आखिरकार हम केवल उन चीजों के बारे में स्ट्रेस महसूस करते हैं जो हमें सबसे ज्यादा पसंद होते हैं। हे दोस्तों, ये सारे कॉन्सेप्ट मैंने आपको the upside of stress book से बताया है, जिसकी ऑथर kelly mcgonigal है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप इस बुक को खरीद कर पढ़ भी सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और नहीं पसंद आया हो तो डिसलाइक कर दीजिए। इस वीडियो के रिगार्डिंग अगर आपके कुछ व्यूज हैं तो आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं या कोई सजेशन देना चाहते हैं तो वो भी बता सकते हैं। अभी तक आपने अगर इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज SUBSCRIBE कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे जब भी मैं कोई न्यू वीडियोस अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। इस वीडियो को अपने दोस्तों और फैमिली मेंबर्स के साथ शेयर करके इस चैनल को भी सपोर्ट कर सकते हैं। इस वीडियो के अंत में मैं बस यही कहूंगा, आपने अपना समय देकर मेरी बात सुनी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।